और फिर पांचवें अध्याय में संन्यास योग की बात भगवान बताते हैं और कहते हैं, ज्ञानी पुरुष दिव्य ज्ञान की अग्नि से शुद्ध होकर बाहरी रूप से सारे कर्म करते हैं, किंतु अंतर में उन कर्मों के फल का परित्याग करता हुआ शांति, विरक्ति, सहनशीलता, आध्यात्मिक दृष्टि तथा आनंद की प्राप्ति करता है। पहले श्लोक से लेकर छठे श्लोक तक संन्यास योग और कर्म योग में निष्काम कर्म योग श्रेष्ठ है, ये बताया। सातवें श्लोक से लेकर बारहवें श्लोक तक संन्यास योग और कर्म योग के लक्षण और उसकी महिमा बताई गई। तेरहवें श्लोक से लेकर छब्बीसवें श्लोक तक ज्ञान योग का विषय लिया गया है। सत्ताईसवें श्लोक से लेकर उनतीसवें श्लोक तक भक्ति सहित ध्यान योग का वर्णन बताया गया है। और इस तरह से अर्जुन का पुनः एक महत्वपूर्ण सवाल उत्पन्न होता है और वो भगवान से पूछते हैं कि संन्यास योग और कर्म योग ये दोनों में श्रेष्ठ क्या है? क्या कर्म योग का आचरण ही मुझे करना है या संन्यास भी करना चाहिए? कितनी सुंदर बातें, क्योंकि भगवान उसको व्यवहारिक कुशल होने की बातें जब समझा रहे थे, साथ ही साथ जब ज्ञान की पराकाष्ठा को प्राप्त करने के लिए प्रेरणा दे रहे थे, तो उसको यही महसूस हो रहा था कि कहीं मैं अपने संबंधों से नष्ट मोहा तो नहीं हो जाऊं। दुनिया में भी ये बात अक्सर लोगों को सताती है। किसी ने मुझे कहा कि गीता का अध्ययन हम इसीलिए नहीं करते हैं कि कहीं हम अपने परिवार से नष्ट मोहा तो नहीं हो जाएंगे, इसीलिए हम गीता का अध्ययन नहीं करते हैं। शायद यही डर अर्जुन के मन के अंदर भी था, इसीलिए वो भगवान से प्रश्न पूछता है कि संन्यास योग और कर्म योग दोनों में श्रेष्ठ कौन सा है? तब भगवान कहते हैं कि संन्यास योग और कर्म योग दोनों ही श्रेष्ठ है, क्योंकि जो मनुष्य कर्म करता हुआ किसी के साथ न द्वेष करता है और न किसी कर्म फल को चाहता है, वह संन्यासी सदा ही जानने योग्य है। व्यक्ति को बांधने वाला या मुक्त करने वाला उसका कर्म नहीं है, परंतु उस कर्म करने की वृत्ति है।
द्वेष, वैर, लोभ, कामना आदि विकारों का त्याग ही संन्यास है। चीज वस्तुओं का त्याग करने के लिए भगवान ने नहीं कहा। कर्तव्य कर्मों का त्याग करना संन्यास नहीं है। अक्सर लोग संन्यास की परिभाषा में यही समझते हैं कि संन्यास माना सब कुछ छोड़ छाड़ करके जंगल में चले जाना। भगवान ने अर्जुन को पूरी गीता में कहीं पर भी ये ज्ञान नहीं दिया कि हे अर्जुन, तुम अपने गृहस्थ को छोड़ दो, तुम अपने संबंधों को त्याग कर दो, तुम अपने कर्तव्य को छोड़ दो, अपनी जिम्मेवारियों को छोड़ दो, नहीं। लेकिन उन कर्मों के पीछे जो वृत्ति है, उन वृत्ति को छोड़ने की बात की गई है। तो संन्यास का मतलब चीज वस्तुओं का नहीं, चीज वस्तु बुरी नहीं है। आज मान लो कि ये कुर्सी है, अगर मैं सोचूं कि भाई ये कुर्सी का त्याग करना है, ये साधनों का त्याग करना है, नीचे बैठना चाहिए, अब साधनों को ही मैं हटा दूं और सबको मैं कहूं कि नीचे बैठ जाओ, ये तो हम सभी जानते हैं कि आज की दुनिया के अंदर लोगों को घुटने के इतने प्रॉब्लम हैं, नीचे बैठ नहीं पाते हैं। और इस तरह का अगर त्याग मैं सिखाना आरंभ कर दूं, नीचे बैठ ही नहीं पाते हैं, तो ज्ञान सुनने आएंगे? जो ज्ञान की महिमा हमने देखी कि जिससे महान पाप आत्माएं भी ज्ञान नैया के द्वारा पार हो जाती है, परंतु अगर साधनों का इस तरह से त्याग कर दिया तो ज्ञान सुनने भी कोई नहीं आएगा। साधन बुरा नहीं है, परंतु उस साधनों की गुलामी बुरी है। जैसे आजकल की दुनिया के अंदर मोबाइल है, बहुत अच्छा साधन है कि हम दूर भी बैठे लोगों से बात कर सकते, सहज। दुनिया छोटी हो गई, लोग बहुत नजदीक आ गए। इतना सुंदर विज्ञान ने ये साधन उपलब्ध करा दिया। लेकिन साधन बहुत अच्छी चीज है, लेकिन मालिक बन करके प्रयोग करो तो उसकी गुलामी को स्वीकार नहीं करना है। आज मनुष्य उन साधनों के गुलाम बनते जा रहे हैं। पहले जब टेलीफोन लाइंस थी, मोबाइल नहीं थे, तभी भी कार्य चलता ही था। हाँ, आज गति शायद बढ़ गई, कार्य करने की गति अधिक हो गई कि कम समय में हम अधिक कर सकते हैं। परंतु कई बार देखा जाता कि मनुष्य के जीवन को कैसा दोजक जैसा बना देते हैं। अक्सर देखा गया जब व्यक्ति खाना खाने बैठा उसी समय मोबाइल बजता है। परिवार वाले कभी-कभी पसंद नहीं करते, अरे भाई शांति से खाना तो खा लो। खाना खाने बैठे हैं, मोबाइल चालू कर दिया, बात कर रहे हैं, सामने वाला टेंशन दे रहा है, खाना भी खा रहे हैं। जब शांति से खाना ही नहीं खा सकते हैं तो ऐसे साधनों की गुलामी क्या काम की कि जो हमारा जीवन ही, हमारे जीवन में से सुख चैन ही छीन ले। ऐसी गुलामी क्या जरूरी है? कई स्थान ऐसे होते हैं जब मोबाइल का मुंह बंद रखना ज़्यादा उचित रहता है। खास करके जब खाना खाने बैठे हैं तब तो उसका मोबाइल का मुंह बंद रख सकते हैं, मालिक बन जाओ। दूसरा, कई लोग नहाने जब जाते हैं वहां भी मोबाइल ले जाते हैं। शांति से अपना कार्य तो कर लो, लेकिन नहीं। किसी के साथ बातचीत करते हुए किसी ने मुझे सुनाया कि जापान के अंदर सारे लोग वाटरप्रूफ मोबाइल ही यूज़ करते हैं। मैंने कहा ऐसे क्यों? तो कहा क्योंकि नहाते नहाते भी वो बातचीत करते हैं, तो उस समय मोबाइल खराब नहीं होना चाहिए। अब सोचने की बात है, ये कैसी गुलामी कि जो कार्य अपना है, अपनी पर्सनल लाइफ जहाँ है, वहाँ तो कम से कम शांति से हम जिए, लेकिन अपने पर्सनल लाइफ में भी वो साधन की आसक्ति ऐसी हावी हो जाए जो हमारी व्यक्तिगत जीवन के सुख चैन को छीन ले, तो कम से कम वहां तो मोबाइल का मुंह बंद रखो। तीसरा, जब कभी ऐसा सत्संग सुन रहे हैं, अच्छी बातें सुनने का सौभाग्य कभी तो मिलता है, लेकिन ऐसे समय में भी कई बार हम देखते हैं लोगों के मोबाइल बीच-बीच में बजते रहते हैं और उस समय आसपास बैठे हुए लोगों का चेहरा देखने जैसा हो जाता है कि वो इतना परेशान हो जाते हैं, करे बंद करो, जल्दी बंद करो, सुनने दो। लेकिन कई लोग जानबूझ करके भी चालू रखते ताकि बाहर निकलने का एक बहाना तो मिल सके।
कहने का भावार्थ, अच्छी बातें सुनने का सौभाग्य कभी-कभी प्राप्त होता है जीवन में, और उस समय में भी अगर ये हमारी सुख शांति को, सुकून को ही छीन ले, तो ऐसे साधनों की गुलामी क्या काम की। तो इसीलिए भगवान ने जिम्मेवारी, साधन, इन सबको त्याग करने के लिए नहीं कहा है गीता के अंदर, परंतु उसमें जो आसक्ति है, उसकी जो गुलामी है, उसको छोड़ने की बात कही गई है। संन्यास माना उसके प्रति जो हमारी वृत्ति है, उन वृत्ति को परिवर्तन करने की बात कही। बाकी कर्म योगी तो बनना ही है। तो कितना सुंदर कर्म और संन्यास का बैलेंस बताया कि कर्म जरूर करो, लेकिन उस कर्म में रही हुई बुरी मनोवृत्तियां, ईर्ष्या, द्वेष, लोभ, वैर, आसक्ति, इन सब का त्याग करो। यही सही संन्यास है। तब कई बार कई लोग हमसे भी पूछ लेते हैं कि बहन जी फिर आप लोगों ने गृहस्थ क्यों नहीं जोड़ा? कौन कहता है कि हम गृहस्थी नहीं हैं? हम भी गृहस्थी हैं, शायद आपसे बड़े गृहस्थी हैं। आज जब भी कोई माता पिता अपनी लड़की के लिए घर और वर ढूंढते हैं तो कैसे ढूंढते हैं? यही चाहते हैं कि भाई हमारी लड़की नाजुक है, इतना बड़े परिवार में जाकर सबका मन संभाल सके इतनी उसमें कैपेसिटी नहीं है, तो इसीलिए यही ढूंढते हैं छोटा घर सुखी घर। और अगर मियाँ बीबी अकेले रह रहे हो शहर में तो और ही अच्छा, छोटे घर को ढूँढने के प्रयास में रहते हैं, क्योंकि अपने लड़के की नाजुकता को भी जानते हैं। लेकिन शायद हमारे में वो हिम्मत थी जो हम बड़े परिवार में जा सकते हैं, और इसीलिए हमने अपना रिश्ता ईश्वर से ही जोड़ लिया और उसका परिवार सो हमारा परिवार, तो एक बड़े गृहस्थ में जुड़ गए। तो हम कोई संन्यासी नहीं है, हम भी गृहस्थी है, लेकिन एक छोटे गृहस्थ चार मेंबरों के फैमिली में जाने के बजाय हमने एक बड़ी फैमिली में जाने का निर्णय लिया, डिसीजन लिया।
और इसीलिए हम कोई जंगल में नहीं हैं, शहरों में आप लोगों के बीच में ही रहते हैं, सारे साधनों को यूज कर रहे हैं। ये नहीं कि हमने कोई साधनों का त्याग कर दिया, नहीं, इन सब के बीच में रहते हुए, साधनों का प्रयोग करते हुए फिर भी कर्म योगी हम सहज मालिक बनकर के अवश्य उसका प्रयोग करते हैं। तब कई बार कई लोग फिर हमसे कहते हैं कि बहन जी फिर ये सफ़ेद साड़ी क्यों पहनी, रंगीन साड़ी क्यों नहीं पहनते हो? मैं बहनों से, माताओं से एक ही सवाल पूछना चाहती हूँ कि अगर आपके पति को ना भाई ड्रेस पसंद नहीं, साड़ी ब्लाउज ही पहनना वो समझते हैं कि मर्यादा है, आपकी पसंद भले ड्रेस हो, लेकिन अगर आपके साथी की पसंद साड़ी है तो आप क्या पहनेंगे? जो साथी की पसंद वही पहनेंगे। तो हमारे साथी की पसंद भी सफेद वस्त्र है, क्योंकि सफेद वस्त्र में सातों रंग समाये हुए हैं। तो इसीलिए उसने हमें, उसकी जो पसंद है वो हमारी पसंद है, इसलिए हमने सफेद वस्त्र धारण किया। दूसरी बात कि कई बार हम सोचते हैं कि शायद ये सफेद वस्त्र पहनते हम कई प्रकार की मुश्किलातों से बच गए। आप सोचेंगे कैसे? आज सबसे पहली मुसीबत मैचिंग की होती है। हम उस मैचिंग से हाँ, कितना समय वेस्ट जाता है मैचिंग करने में। और चलो मैचिंग भी हो जाए तो उस मैचिंग के हिसाब से फिर लिपा पोती करनी पड़ती है, उससे भी बच गए। तो हमारा कितना समय व्यर्थ जाने से बच जाता है। तो हम कभी-कभी सोचते हैं कि कितना अच्छा पहनावा ईश्वर का, ईश्वर ने पसंद करके हमें दिया है, हमारे साथी ने पसंद करके हमें दिया है कि कई प्रकार की झंझटों से, कई प्रकार के समय व्यर्थ गंवाने से हम बच गए। और सफेद वस्त्र में सातों रंग भी समाये हैं, शांति का प्रतीक है, पवित्रता का प्रतीक है, तो कितना सुंदर वस्त्र हमें दिए हैं। तो इसीलिए जो हमारे साथी को पसंद है वही हम पहनते हैं। संन्यासी नहीं है हम, हम एक बड़े गृहस्थी है। और उस बड़े गृहस्थ में जाने से, जैसे बड़े घरों में भाई कभी-कभी कार्यक्रम भी बहुत बड़े-बड़े होते हैं, सारे समाज वालों को बुलाया जाता है, तो हमारे पास भी हर रोज बड़े-बड़े कार्यक्रम होते हैं जहां सभी को हम इनवाइट करते हैं। तो इसीलिए हम कई प्रकार के समय की व्यर्थता से बच जाते हैं और जीवन इतना सुकून से बिता सकते हैं। हमारे पास काफ़ी समय होता है, क्योंकि कई प्रकार के टाइम वेस्ट से हम बच जाते हैं। तो इसीलिए यथार्थ रूप में जो त्याग किया है, उससे कई गुना अधिक भाग्य प्राप्त हुआ है। इसीलिए हम इसको संन्यास या त्याग नहीं समझते हैं कि उसके फल स्वरूप जो भाग्य प्राप्त हुआ है, वो कई गुना अधिक है। और उस भाग्य का इस्तेमाल करते हुए जब कर्म योगी बन करके कर्म करते हैं तो और भी सुख का अनुभव होता है। तो इसीलिए भगवान भी अर्जुन को कहते हैं, संन्यास योग और कर्म योग दोनों का समत्व भाव के साथ जीवन में चलना यही श्रेष्ठ है।